नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी एस्पिरेंट्स का इस Iconic Students पे। साथ ही कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि सभी लोग अच्छे होंगे और अपने तैयारी को बहुत अच्छे ढंग से कर रहे होंगे। प्यारे साथी, जैसा कि हम आप सभी को लगातार बताएं कि हिंदी साहित्य का पूरा सिलेबस आपको यहाँ पे कवर करवाए जाएंगे, जो कि सोर्सेज की अगर हम बात कर ले तो आप देख पा रहे हैं कि साहित्य के क्षेत्र में अभी हम या फिर बात कर ले TGT, PGT, LT grade या फिर हम NET/JRF की बात कर लें, किसी भी एग्ज़ाम के लिए सबसे महत्वपूर्ण जो बुक है वो आपके सामने दिख पा रहा होगा, यूथ कंपटीशन का यह बुक है। इसमें जितने भी पुराने क्वेश्चन पूछे गए हैं हिंदी साहित्य से, जितने एग्ज़ाम में सारे के सारे क्वेश्चन का हम आपको एक एक कर कर पूरा डिस्कस करवा रहे हैं, जिसमें हम कल के क्लास में आपको ऑलरेडी बताए हैं क्या। तो इसमें हिंदी साहित्य से पूछे गए जितने भी क्वेश्चन हैं आपको क्लास दो से तीन क्लास में हम आपको कवर करवाएं। साथ में बहुत सारे व्याख्याओं के साथ आपको यह भी कवर करवाए हैं कि कौन-कौन से चीज़ इनके में होते हैं, क्या आगे पूछने की संभावना है। उसके बाद नेक्स्ट क्लास में हम आपका आदिकाल साहित्य की कुछ प्रमुख प्रवृत्तियां, जो कि इसका भी हम दो क्लास इसका लिए हैं जिसमें हम इसको कवर किए हैं। आज का क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होगा, जो कि आज की क्लास में हम भक्ति काल के बारे में बात करेंगे। भक्ति काल में आपका देखेंगे कि इन सारे जितने भी आप यहाँ कालखंड को देख रहे हैं, जितने भी यहाँ नाम को देख रहे हैं, इन सभी नामों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बातें हैं कि इसमें जितने भी महत्वपूर्ण एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं इससे संबंधित, वो सारे के सारे आपको दिखाएंगे, साथ में और भी बहुत सारी चीज़ आपको बताएंगे। तो उम्मीद करते हैं कि क्लास अच्छा लगेगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ साथ ही शेयर कर देंगे, थोड़ा सा लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर अगर नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए चलते हैं अपने विषय की ओर, टॉपिक की ओर। चलिए साथी, तो हम पहुंच गए हैं अपने क्वेश्चन की ओर, जो कि भक्ति काल का यह पहला क्वेश्चन आपके सामने दिख पा रहा होगा। यह आपका दिल्ली केंद्रीय विद्यालय पीजीटी परीक्षा में पूछा गया क्वेश्चन है, जो कि कब का है, तो यह आपका 2015 का क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है इस पे अगर हम बात कर ले तो ध्यान दीजिएगा, कहता है समग्र भक्तिकालीन काव्य पर कौन सी विशेषता लागू होती है, जल्दी से बताइए क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। हम सारा का सारा डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा आप लोग अपने विवेक के आधार पर अपना आंसर को देते चलिए। सारा कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं यहाँ, ध्यान से सुनिएगा, पूरा क्लास को देखेंगे। समग्र भक्ति काल की कह रहा है कि समग्र भक्तिकालीन काव्य पर कौन सी विशेषता लागू होती है, तो यह आपका कौन सी होती है, याद रखेंगे ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। क्या होगा? तो अहंकार का त्याग, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको थोड़ा याद रखेंगे। कैसे होता है, क्या होता है, इस पे अगर हम बात कर लें तो चलिए बात करते हैं थोड़ा सा इसके व्याख्यान पर। कहता क्या है, ध्यान सुनेंगे। कहता है भक्तिकालीन कवियों ने ब्राह्मण प्राप्ति में अहंकार को बाधक माना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए उन्होंने सर्वप्रथम अहंकार के त्याग पर बल दिया है। किसने? तो भक्तिकालीन जितने भी कवि हैं उनका मानना है कि ब्राह्मण जो ब्राह्मणवाद है, जो ब्राह्मण प्राप्ति अहंकार है, इसको बाधक माना गया है और इसको त्याग के लिए उन्होंने क्या कहा है, तो उनको कहा, उन्होंने द्वारा कहा गया है कि सर्वप्रथम अहंकार को त्यागना चाहिए। अतः समग्र भक्तिकालीन काव्य पर हमें अहंकार का त्याग की विशेषता ही दिखता है, ये आपको याद रखना है कभी भी पूछे जाए तो। चलिए नेक्स्ट अगर हम बात कर लें, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, ध्यान देंगे क्या क्वेश्चन का जो लेवल है ये आपको बता दें, सारे के सारे क्वेश्चन जो है भारत के जितने भी महत्वपूर्ण एग्जाम जो कि शिक्षकों से संबंधित होते हैं, चाहे हम बात कर ले केबीएस की, हम बात कर ले एलटी ग्रेड की, हम बात कर ले पीजीटी टीजीटी की, हम बात कर ले NET/JRF की, सारे क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिखेगा सारे एग्जाम का, तो आप लोग थोड़ा सा धैर्य बनाए रखेंगे। कहता है भक्ति काल की समय सीमा क्या है, ठीक है, तो भक्ति काल की जो समय सीमा है यह क्या है, तो हमने आपको कल के क्लास में बताया था, अगर आप कल के क्लास देखे होंगे तो थोड़ा सा आपको याद होगा। यहाँ पे जो भक्ति काल की समय सीमा है वह आपको यहाँ पे नहीं दिए गए हैं, लेकिन हम आपको बताते हैं क्या होगा। पहले इसका राइट आंसर जो होगा उपयुक्त में से कोई नहीं, ठीक है, उपयुक्त में से कोई नहीं होगा क्योंकि जितने भी हैं सारे के सारे रॉन्ग हैं। सही क्या होगा यहाँ पे चलते हैं, और यह आपका पीजीटी परीक्षा 2005 का क्वेश्चन है। ध्यान से देखेंगे, भक्ति काल की समय सीमा पूछा जा रहा है, तो यहाँ ध्यान से थोड़ा सा देखिए। हिंदी साहित्य में भक्ति काल का जो समय सीमा है यह 1375 से लेकर आपका 1700 ईस्वी तक माना गया है, जो कि आपको याद रखना है। भक्तिकाल को ज्ञानश्री शाखा या फिर प्रेमाश्री शाखा या फिर हम कह ले कृष्णाश्री शाखा और रामश्री शाखा में विभक्त किया गया है, ठीक है। तो कभी पूछ लिया जाए कि भक्ति काल जो है यह कितने भागों में या फिर कितने शाखा में विभा, विभाजन है इनका, तो चार प्रकार के। कौन कौन? तो ज्ञानश्री शाखा, प्रेमाश्री शाखा, कृष्णाश्री शाखा और अंतिम जो है रामाश्री शाखा, इतने भागों में याद रखेंगे। ज्ञानश्री शाखा की अगर हम बात कर ले तो इसके प्रमुख कवि जो हैं यह आपका कौन आते हैं, तो कबीरदास आते हैं, रैदास आते हैं और आपका मलुक दास आते हैं। ये तीन प्रमुख कवि हैं जो कि किस शाखा से संबंधित हैं, तो याद रखेंगे ज्ञानश्री से, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात कर ले तो प्रेमाश्री आता है साथी, और इसके जो प्रमुख कवि हैं वह आते हैं मलिक मोहम्मद जायसी।
फिर आता है आपका कृष्णा श्री शाखा और इसमें जो प्रमुख कवि हैं उनका नाम आता है सूरदास, नंददास और कृष्णदास तथा परमानंद दास और आपका कुंभन दास। ये कुछ इंपॉर्टेंट कवि हैं जो कि आप लोग याद रखेंगे। साथ में गोविंद गोविंद स्वामी आते हैं, मीराबाई आती हैं, नरोत्त नरोत्तम दास आती हैं, रहीम और सरखान। ये जितने भी महत्वपूर्ण कवि हैं ये सब के सब किसमें आ रहे साथी, तो याद रखेंगे कृष्णाई दास मतलब ये कृष्ण भक्ति में मलिन है या कृष्ण के लिए अपना क्या करते हैं साथी, तो अपना रचनाओं में कृष्ण को बहुत ज़्यादा मान्यता देते हैं, इसलिए इनको कृष्ण कवि के रूप में जाना गया है। अंतिम जो है अपना वह है रामाश्री शाखा और इसके जो प्रमुख कवि हैं वह आते हैं संत तुलसी तुलसीदास, इसको याद रखेंगे। तो हम सारे चीज़ आपको बताएं, याद रखेंगे। एक क्वेश्चन के अलावे हम आपको यहाँ पे लगभग लगभग दो तीन क्वेश्चन बताते हैं, तो इसको बहुत ही इंपॉर्टेंट दीजिएगा और ध्यान से समझेंगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपसे पूछ लेगा कि हिंदी साहित्य का जो है इसका समय काल कब से कब है, तो आप याद रखेंगे। साथ में आपसे पूछेगा कि भक्ति काल को कितने शाखा में विभाजन किया गया है और उन शाखाओं के प्रमुख कवियों के बारे में पूछ ले, तो आप इसको याद रखेंगे। आगे बढ़ें, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, ध्यान दीजिएगा, कहता है 1375 से लेकर सत्रह सौ पचहत्तर सत्रह सौ ईस्वी तक के साहित्य में कौन सी भावधारा परिलक्षित होती है। बहुत इंपॉर्टेंट है, कह रहा है बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो कि हमने आपको ऊपर वाले क्वेश्चन में डिस्कस कर लिया है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा इसका क्या कहने का तात्पर्य है। कहता है 1375 से 1700 तक ईस्वी के साहित्य में कौन सी भावधारा परिलक्षित होती है। तो यहाँ पे याद रखेंगे भक्ति, किस धारा में, तो भक्ति, चाहे वो कोई भी कवि की बात कर ले, सभी कवि कहीं ना कहीं किसी न किसी के प्रति क्या है तो भक्ति भावना रखते हैं। चाहे हम बात कर ले रामाश्री की, हम बात कर ले कृष्णाश्री की, किसी भी कवि की बात कर ले तो याद रखेंगे, ठीक है ना। आगे बढ़ें तो ये सारे क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट दीजिएगा और आपको दिख पा रहा होगा कि कौन-कौन से क्वेश्चन किस एग्जाम में पूछे गए हैं और कब, ठीक है। तो ये सारे हम जो है क्वेश्चन आपको दिखा रहे हैं, ये सारे हर एग्जाम में पूछे गए हैं और ऑफिशियल क्वेश्चन है जो कि आने वाले समय में आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। कहता है भक्ति के स्रोतों को दक्षिण से उत्तर भारत में प्रसारित होने के सिद्धांत का समर्थन करने वाला विद्वान कौन है? जल्दी बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भक्ति के स्रोतों को दक्षिण से लेकर आपका उत्तर तक प्रसारित करने वाले के सिद्धांत समर्थन करने वाले के जो विद्वान है यह कौन है, तो यह आपको बताना है। इसमें कुछ प्रमुख विद्वान है जो कि गिरसंस आते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल आते हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी आते हैं और जयशंकर प्रसाद आते हैं। टीजीटी परीक्षा 2004 का क्वेश्चन है, जल्दी आंसर देते चलें।
इसका राइट आंसर होगा साथी ऑप्शन नंबर सी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। चलिए थोड़ा इसमें डिटेल समझ लेते हैं ताकि आपको बेहतर ढंग से चीज़ें समझ में आते रहे। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे क्वेश्चन के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार भक्ति का जो स्रोत दक्षिण की ओर से धीरे धीरे उत्तर भारत की ओर पहले से ही आ रहा था, उसे राजनीतिक परिवर्तन के कारण शून्य पड़ने पड़ते हुए जानने से हृदय के क्षेत्र में फैलने के लिए पूरा स्थान मिला है। ठीक है, शुक्ल जी के स्थापना का खंडन करते हुए द्विवेदी जी ने जो कहा है, द्विवेदी जी कहते हैं कि नैतिक संस्कृति जीवी जीविका और आध्यात्मिक संपन्नता का उद्घोषण करने वाला भक्ति साहित्य जो कि किसका है, तो याद रखेंगे हमदर्द पराजित जाति का संपत्ति नहीं है। तो कभी भी याद रखेंगे, स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो इसको थोड़ा याद रखेंगे। कह देगा क्या आपसे, तो कहेगा कि हमदर्द पराजित जाति को सम, संपत्ति नहीं है, यह कथन किसका है? या फिर आपसे पूछ लेगा कि भक्ति साहित्य हमदर्द पराजित जाति की संपत्ति किसकी नहीं है, यह कथन किसका है? तो याद रखेंगे यह कथन किनका है, तो आपको याद रखना है द्विवेदी जी का है। ठीक है, चलिए आगे बढ़े। कुछ महत्वपूर्ण तथ्य है जो कि आपको यहाँ पे जानना चाहिए, महत्वपूर्ण है और महत्वपूर्ण इसलिए है ताकि हो सकता है क्वेश्चन आने वाले समय में यहाँ से भी बन जाए। ग्रियर्सन, ग्रियर्सन महोदय, वियर, कीथ, विल्सन इत्यादि विदेशी जो विद्वान हैं, इनका मत है कि भक्ति के उद्गम में ईसाई का प्रभाव है। ठीक है, इनका जो मत है यह कहते हैं कि जो भक्ति काल है इसका जो उदय हुआ है, इसका जो उद्भव हुआ है, इसमें ईसाइयों का क्या है तो प्रभाव है, योगदान है। आज इस मत को प्रायः अमान्य सिद्ध किया जा चुका है। बाल गंगाधर तिलक, कृष्णस्वामी अयंगर और आपका डॉक्टर एच राय चौधरी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी आदि कुछ विद्वान हैं जो कि इन्होंने इनके द्वारा क्या कहा गया है, तो इनके द्वारा तथ्यात्मक साक्ष्य और प्रबल तर्कों के सहारे एनी ऐसी भ्रांत धारणाओं का खंडन करते हुए भक्ति का उद्घाटन जो है यह प्राचीन भारतीय स्रोतों से माना गया है, याद रखेंगे। तो आप याद रखेंगे इनका खंडन कौन-कौन लोग करते हैं। ठीक है, कुछ लोगों ने तात्कालिक रूप से पारिस्थितिक प्रेरणा के रूप में मुस्लिम आक्रमण और राज्य स्थापना से भक्ति आंदोलन को जोड़ा है, जिसे रामचंद्र शुक्ल के इसमें प्रमुख आते हैं। ठीक है, तो ये भी बात आपको याद रखना है कुछ लोगों के बारे में जो कि अलग-अलग मत दिया गया है अलग-अलग विद्वानों के द्वारा। आगे बढ़ें और थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, यह क्वेश्चन आपका कहाँ पूछा गया था, तो प्रवक्ता परीक्षा में पूछा गया है, जो कि क्या कहता है, कहता है हिंदी का भक्ति काल बारहवीं आक्रमण की प्रतिक्रिया है। यह कथन निम्नलिखित में से किस विद्वान का है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनेंगे तो अच्छा लगेगा और समझ में आएगा। हिंदी का भक्ति काल कहता है कि भक्ति काल बारहवीं आक्रमण बारहवीं आक्रमण के प्रतिक्रिया है और यह जो कथन है किस विद्वान का है, चलिए बता दीजिए। तो रामचंद्र शुक्ल जो एक महान भाव हैं जिनका हिंदी साहित्य में अपना एक बड़ा योगदान है और इन्हीं का यह कथन है, याद रखेंगे। थोड़ा सा आपको आ, कुछ आवाज़ आ रहा होगा तो उस आवाज़ को थोड़ा सा आप लोग नज़रअंदाज कीजिएगा और यहाँ मेरे बातों को ध्यान से सुनेंगे, ठीक है। थोड़ा सा पास में डॉग वॉग पाला हुआ लोग हैं तो क्या कर सकते हैं, कोई मजबूरी है, आप लोग मेरे बातों पे कंसंट्रेट कीजिएगा, ठीक है ना। मजबूरी है, क्या कर सकते हैं। चलिए यहाँ ध्यान दीजिएगा और कहते क्या हैं इसके बारे में डिटेल हम व्याख्या करते हैं। ग्रियर्सन, रामचंद्र शुक्ल और हजारी प्रसाद द्विवेदी भक्ति के उदय की व्याख्या तीन विभिन्न रूपों में करते हैं। सबसे बड़ी बात याद रखना है, ठीक है। ग्रियर्सन के लिए एक ग्रियर्सन के लिए वह एक क्या है तो एक ब्राह्म्य प्रभाव है और रामचंद्र शुक्ल के लिए साथ ही वह एक बाहरी आक्रमण की प्रतिक्रिया है। वहीं अगर हम बात कर ले हजारी प्रसाद द्विवेदी की तो उन्होंने आपका महज भारतीय परंपरा का अपना स्वतः सरकुश विकास माना है, याद रखेंगे। यह क्रमशः अगर हम बात करें तो विदेशी, देसी और लोक पक्ष का महत्व देने के लिए अलग अलग परिणतियाँ बनाई गई है, जो कि आप तीनों विद्वान की यहाँ पे तुलना कर पा रहे होंगे कि तीनों विद्वान जो है अपने अपने मत के आधार पर अपने अपने तर्क दे रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें तो ध्यान दीजिएगा, कहता है रामानुजाचार्य ने किस दर्शन का प्रतिपादन किया था? रामानुजाचार्य जो है साथी यह आपका किस दर्शन का प्रतिपादन करते हैं तो यह आपका हो जाएगा साथी ऑप्शन नंबर सी, अर्थात विशिष्टा विशिष्टा देवता, विशिष्टा देवता जो कि टीजीटी परीक्षा 2013 का क्वेश्चन है, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए थोड़ा इनके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं ताकि आप सभी को बेहतर ढंग से समझ में आए। प्यारे साथी, किसी विद्यार्थी को अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेंगे, आपको क्लास ओवर होते ही आपको पीडीएफ वहां पे दे दिया जाता है, ठीक है, ताकि आप जहां कहीं भी रहें आप घर बैठकर भी पढ़ाई करते रहें अच्छे ढंग से, यही मेरा उद्देश्य है। चलिए ध्यान देंगे क्या कहते हैं इनके बारे में। तो विशेषता द्वारा विशेषता द्वैता द्वैतवाद जो है, विशिष्टाद्वैतवाद की अगर हम बात कर ले तो इसके बाद याद रखेंगे संप्रदाय के प्रवर्तक रामानुज हैं, ठीक है। इनका मत है कि ईश्वर स्वतंत्र तत्व है और याद रखना है कि जीव भी सत्य है, मिथ्या नहीं, ठीक है। इनका बहुत बड़ा एक पक्ष है जो कि आप याद रखेंगे। ये जीव ईश्वर के साथ संबंध है, इनका यह उनका यह संबंध भी अज्ञान के कारण नहीं है, वह वास्तविक है। तो ये थोड़ा आप लोग याद रखेंगे। और क्या है इस पे बात करते हैं।
और यहाँ पे ध्यान देंगे साथी, और क्या है अपने को जानने के लिए, तो ध्यान देंगे, मोक्ष होने पर ही जीवन की स्वतंत्रता सत्ता करती थी। भौतिक जीवन में या फिर भौतिक जगत में जीवन अलग अलग रूप से सत्य, परंतु ईश्वर की सहायता इसकी सहायता के लिए क्या था, तो विलक्षण थे। बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं यहाँ पे जो कि आपको याद रखना है। ब्राह्मण पूर्णतः ब्राह्मण पूर्णतः जगत जड़ के जड़ है, जीवन अज्ञान और दुख से घिरा है। ये तीनों ने मिलकर एकाकार हो जाते हैं, क्योंकि जगत और जीव ब्रह्मा के शरीर और ब्रह्मा इनकी आत्मा तथा नित्यता है, यह बतलाया गया है। ठीक है, तो ये सारे इंपॉर्टेंट कुछ बात है जो कि हम आपको बताए हैं किसके बारे में, तो हम आपको बताए हैं विशिष्टाद्वैत के बारे में। ठीक है, आगे बढ़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है आपका टीजीटी परीक्षा 2010 का क्या कहता है, कहता है कि विशिष्टा द्वै द्वैतवाद जो है इसका प्रतिपादन किसने किया था, जो कि अभी अभी हमने आपको जस्ट बताया ऊपर वाले स्लाइड में कि इसका जो प्रतिपादन है यह करते कौन है, तो रामानुजाचार्य। ठीक है, रामानुजाचार्य के द्वारा इनका प्रतिपादन किया जाता है, जो कि आप लोग इसको याद रखेंगे। आगे बढ़ें और कहता है आलवार आलवार भक्तों की संख्या कितनी मानी गई है। ठीक है, आलवार भक्तों की संख्या कितनी मानी गई है, जो कि पीजीटी परीक्षा 2010 का क्वेश्चन है। 20 है, 15 है, 9 है या फिर 12 है, कौन सा है, आप जल्दी से इसका आंसर देते चले। इसका राइट आंसर क्या होगा, तो यह आपका होगा साथी 12। ठीक है, आलवार भक्तों की संख्या कितनी है, तो 12 है, याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए थोड़ा इसके बारे में डिटेल जानते हैं ताकि बेहतर ढंग से आपको समझ में आए। ध्यान दीजिएगा, वैष्णव भक्ति के विकास क्रम में राम भक्ति सर्वप्रथम दक्षिण के आलवार संतों की वाणी के माध्यम से क्या की गई थी, तो प्रस्तुति की गई थी। याद यह भी रखना है कि दप प्रांत उत्तरी भारत में उसका विकास हुआ था। सबसे पहले उसका विकास जो होता है उत्तरी भारत में होता है, और ये आलवार संख्या जो है बारह है। इनमें से काठकोप अथवा नवला नव नवला बार जो है यह राम की पादुका के अवतार माने जाते हैं। ठीक है, तो आपसे कभी पूछ लिया जाए इनके बारे में तो याद रखेंगे कौन, तो एक काठकोप है और दूसरा क्या है, तो नवला नवमा माल है, नववा माल जो है साथ ही ये आप लोग याद रखेंगे। सर्वप्रथम इसकी जो रचना है यह आपको तिरुवामोली में अन्य राम भक्ति का वर्णन मिलता है, और इसकी अन्य जो तीन प्रवृत्तियां हैं जिसका हम अगर बात कर ले तो यहाँ पे आप नाम देखें। पहला है तिरु तिरुवनंतपुरम, या फिर दूसरा अगर हम बात कर ले तो इसका नाम है आपका तिरुवन गर्भश्रीनेमन, और आपका जो तीसरा है यह है आपका पेरिये तिरुवनवादित। इस प्रकार से थोड़ा सा तमिल नाम है तो थोड़ा टफ है, लेकिन इसको याद रखेंगे। आगे बढ़ें और नेक्स्ट क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा। कहता है भक्ति काल को हिंदी काव्य का स्वर्ण युग सर्वप्रथम किसने कहा? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखें, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि देखिए परीक्षा आपका यहाँ पे बात करें तो टीजीटी परीक्षा और पीजीटी दोनों में पूछे गए क्वेश्चन है। कब कब पूछे गए हैं आपको दिख रहा होगा यहाँ पे। तो किसने सबसे पहले इसे स्वर्ण युग के नाम से कहा है, पुकारा है भक्ति काल को? तो साथियों इसका राइट आंसर जो होगा वह आपका ऑप्शन नंबर ए, अर्थात किसके द्वारा? तो डॉक्टर ग्रियर्सन महोदय के द्वारा इसको कहा गया है, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण है। डॉक्टर ग्रियर्सन महोदय के द्वारा इनको याद रखेंगे, अति महत्वपूर्ण है। चलिए बढ़ें आगे और चीज़ों को समझते हैं। कहता है हिंदी के किस काल को स्वर्ण युग कहा गया है? तो साथ ही यह आपका भक्ति काल है, जो कि बहुत ही आसान है क्योंकि आपने ऊपर इस चीज़ को देख लिया। ठीक है, चलिए ध्यान दीजिएगा, अगर ये क्वेश्चन आपको मिल जाए तो शायद आप परेशान हो जाते हैं, लेकिन अब इसके बारे में आप जान गए हैं तो 100% आपको आसान लगेगा। हिंदी साहित्य में भक्ति काल को स्वर्ण युग माना गया है। इस युग में ऐसे महान कवियों का जन्म हुआ जिन्होंने हिंदी साहित्य को एक गौरवशाली स्वरूप प्रदान किया है। ये कवि जो हैं भक्त थे। ये क्या थे? तो ये कवि भक्त थे, किंतु उस भक्ति काव्य में जीवनदायिनी शक्ति के साथ साथ काव्यात्मक और सौंदर्य की भी महत्वपूर्ण रचनाएं देखने को मिलता है। याद रखना है, इस काल में आपको जो महत्वपूर्ण कवि हैं उसमें उसमें कबीर आते हैं, सूर आते हैं, तुलसी आते हैं, नानक आते हैं, जायसी आते हैं, नंददास और मीरा बाई आदि कुछ महान भाव आते हैं जो कि आपको याद रखना है, ठीक है ना। ऑलरेडी हम आपको ऊपर वाले क्वेश्चन में इन सारे के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। आगे बढ़ें और नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम अगर बात कर ले, ध्यान देंगे, कहता है भक्ति काल का नाम पूर्व मध्यकाल किस आचार्य ने दिया था? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसका क्वेश्चन को देखने के साथ लेवल पता चल जाता है कि अगर ये क्वेश्चन एग्जाम हॉल में पूछ दिया जाए तो हालत ख़राब हो जाएगा। तो जल्दी बताएं, यह आपका पीजीटी परीक्षा 2005 का क्वेश्चन है, किसके द्वारा भक्ति काल का जो है पूर्ण मध्यकाल के नाम से पुकारा गया है? डॉक्टर नागेंद्र हैं, डॉक्टर रामकुंद कुमार वर्मा है, डॉक्टर आपका आचार्य नंदलाल वाजपेयी है, या फिर आपका आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। कौन है साथी बताएं? तो इसमें होंगे आपका डॉक्टर नागेंद्र। बहुत बड़े नाम हैं हिंदी साहित्य के क्षेत्र में डॉक्टर नागेंद्र जो हैं साथी, इनके द्वारा क्या कहा गया है? तो भक्ति काल का जो है पूर्व मध्य काल के नाम से पुकारा गया है, याद रखेंगे। आगे बढ़े और कुछ और भी इतिहासकार है या फिर हम कह लें विद्वान हैं जिनके द्वारा अलग अलग कालखंडों के आधार पर यहाँ पे विभाजन किए गए हैं, जो कि आप देखें।
डॉक्टर नागेंद्र के द्वारा संपादित इतिहास में काल विभाजन का क्रम जो है इस प्रकार है, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले आदिकाल, उसके बाद मध्यकाल, इसमें कुछ भागे बांटी गई है, जिसमें हम अगर बात कर ले क, जो कि पूर्व मध्यकाल अथवा भक्ति काल के नाम से पुकारा गया है इनके द्वारा, नागेंद्र के द्वारा। उसके बाद ख आता है जिसको उत्तर मध्यकाल अथवा रीति काल के नाम से पुकारा गया है, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़े तो हम नेक्स्ट में क्या करेंगे बात, तो आधुनिक काल। आधुनिक काल को जो है इन्होंने चार भागों में बांटा है। क्या है, तो पूर्ण जागरण काल अथवा भारतेंदु युग, जो कि हम सब इसके बारे में पढ़ते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आता है ख, जिसमें जागरण सुधार या फिर हम कह ले द्विवेदी युग के नाम से पुकारा गया है। उसके बाद छाया युग आता है तीसरा, और चौथा जो है यह आपका छाया उदात्तर युग माना गया है। तो ये चारे पांचों युग को आप याद रखेंगे। ये सभी युग जो है किनके द्वारा विभाजन किया गया है उनको भी आप जरूर याद रखेंगे, अति महत्वपूर्ण है। अब देखिए क्वेश्चन आपने तो यहाँ पे पढ़ा एक, लेकिन इस लेक्चर को सुनने से फ़ायदा क्या हो रहा है आपको वो मैं बताऊं। तो याद रखना है, क्वेश्चन आपने एक देखा, लेकिन इस क्वेश्चन के आधार पर जो आप यहाँ पे व्याख्या देख रहे हो, इस व्याख्या से आपको क्या स्पष्ट हो रहा है। तो साथ ही आने वाले समय में आप और भी क्वेश्चन आने वाले पूछे जाने वाली संभावना है, तो आप इससे प्रिपेयर हो रहे हैं, इसी को याद रखना है। प्रीवियस ईयर सॉल्व पेपर पढ़ने का जो मकसद होता है यही होता है। प्रैक्टिस सेट जो जितने भी मार्केट में भी आए हुए हैं ये सारा जो है अपने अनुमान से लाया गया है। जितने भी पब्लिकेशन वाले हैं वो अपने अनुमान से प्रैक्टिस सेट लाए हैं, ठीक है। तो प्रैक्टिस सेट से कभी भी क्वेश्चन नहीं लड़ता है, ये बात याद रखना है आप सभी को। क्वेश्चन पूछे कहाँ से जाते हैं, तो या तो आप पूरा थ्योरी को पढ़ें, नहीं तो आप जितने जिस चीज़ का एग्जाम दे रहे हैं उस एग्जाम से संबंधित जितने भी भारत के अलग-अलग राज्यों में एग्जाम हुए हैं उन एग्जामों का क्वेश्चन को देखिए, पैटर्न को देखिए, सिलेबस को देखिए, समझ जाइएगा कि कहाँ से क्वेश्चन आते हैं और उस क्वेश्चन का जो समय सीमा है क्या है, ठीक है। इसलिए हमारा जो सिलेक्शन है, जो बुक का जो सिलेक्शन है, हम इस चीज़ को सबसे पहले आपके सामने रख रहे हैं, ठीक है ना। सबसे बेस्ट बुक अभी तक के मामला में आपके सामने रखे हैं, क्योंकि पीजीटी की बात कर ले, टीजीटी की बात कर ले, या फिर हम NET/JRF की बात कर ले, सबसे बेस्ट बुक है अभी यूथ कंपटीशन का चल रहा है, ठीक है। हो सके तो आप लोग मार्केट में पता कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपको जो यहाँ पे दिए जाएंगे कभी ही चीज़ दिए जाएंगे, लेकिन बेस्ट चीज़ दिए जाते हैं, इतना याद रखेंगे। आगे बढ़ें और यहाँ ध्यान दीजिएगा, कहता है नाभादास कृत भक्तमाल की भाषा है। नाभादास कृत भक्तमाल की भाषा है, याद रखना है ब्रज भाषा की। किस भाषा है तो याद रखना है ब्रज भाषा की। यह क्या है साथ ही तो भक्तमाल की भाषा है। चलिए देखते हैं इनके बारे में डिटेल। तो थोड़ा सा एक सेकेंड देंगे, डिटेल की हम बात करेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। नाभादास कृत भक्तमाल की क्या है तो साथ ही ब्रज भाषा है, और इसका प्रसिद्ध ग्रंथ जो है आपका क्या है तो यह आपका है भक्तमाल, संवत सोलह सौ ठीक है, 1642 के जो है इसके बाद लिखा गया था। और यह आपको कब लिखा गया है, तो साथ ही यह जो लिखे गए हैं 1769 में जो है इसका प्रियदास जी ने इनकी क्या की थी, तो टीका लिखी थी। अब टीका क्या होता है थोड़ा सा यहाँ पे हम बात करेंगे। तो साथ ही किसी भी ग्रंथ का, किसी भी साहित्य जो कि थोड़ा सा टफ लैंग्वेज में है, थोड़ा सा आ, मतलब थोड़ा सा अलग शब्दों में लिखा गया है भाषा में, तो उस आसान भाषा को जो हम कहते हैं उसे हम टीका कहते हैं। जैसे आप देखते हैं कि वेद, तो वेद का भी अपना क्या है साथ ही हर वेद का अपना एक टीका है, ठीक है। तो इसी तरह से आपको याद रखना है, इसकी जो टीका है उसको क्या कहा गया है, तो प्रियादास कहा गया है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़े तो ब्रज भाषा पर इनका अच्छा अधिकार था और पद रचना में अच्छी क्या थी, तो इनका निपुणता था। नाभादास ने ब्रज भाषा में अष्टयाम की रचना श्रृंगार भक्ति अथवा रचित भावना को लेकर की है। इसमें कवि की शैली में परिमिजार्थित प्रज्वलन और आपका भावपूर्ण जो है इसको दिखता है। इसके गुरु जो है आपका कौन है, तो अग्रदास हैं थे, जो कि राम भक्त थे, याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये तुलसीदास के समकालीन थे, इंपॉर्टेंट है। कितना क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इसमें से, तो यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन ये पूछे जाएंगे, दूसरा क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि यह किसके भक्त थे, तो राम भक्त थे, या किसके समकालीन थे, तो तुलसीदास के समकालीन थे। इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है ना। तो ये आप लोग याद रखेंगे। आगे बढ़ें और क्या अपने को जानना है तो यहाँ ध्यान दीजिएगा। कहता है भक्तमाल के रचनाकार कौन है, जो कि अभी अभी आपको बताए हैं, नाभादास हैं। कौन है साथी? नाभादास हैं, याद रखेंगे। आगे बढ़ें, नाभादास द्वारा लिखित अष्टयाम किस भाषा में लिखी गई है, तो साथ ही यह आपका ब्रज भाषा में लिखी गई है, जो कि आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं, कहता है अष्टयाम के रचयिता कौन है, एक ही क्वेश्चन कई बार दोहराता है। तो यहाँ पे आप देखिए कि क्वेश्चन का इंपॉर्टेंस कितना है, हर एग्जाम में क्वेश्चन जो है बार बार दोहराए गए जाते हैं, तो इसलिए आपको याद रखना है। इसका राइट आंसर यह होगा। और अपने इस क्लास का जो अंतिम क्वेश्चन है वो आपके समक्ष है। क्या है क्वेश्चन, तो कहता है भक्तमाल के रचयिता नाभादास के गुरु के नाम बताइए। चलिए जल्दी से बताइए, भक्तमाल जो रचयिता है नाभादास, इनके गुरु का नाम क्या है। क्वेश्चन जो है कितना डेप्थ में है ये देखिए। इनके जो गुरु का नाम था साथी क्या था, तो अग्रदास था, याद रखेंगे, जो कि हम आपको ऊपर वाले स्लाइड में बता चुके हैं, ठीक है। तो ये था साथी आज का क्लास। कल के क्लास में हम क्या बात करेंगे, तो कल के क्लास में हम बात करेंगे संत काव्य, ठीक है, संत काव्य के बारे में बात करेंगे और इससे संबंधित जितने क्वेश्चन अब तक पूछे गए हैं, चाहे टीजीटी पीजीटी हो, चाहे NET/JRF हो या फिर केवीएस की परीक्षा में पूछे गए क्वेश्चन हो, सारा हम डिस्कस करेंगे कल के क्लास में। उम्मीद है मुझे कि आपको ये क्लास अच्छा लगा हो। अगर साथी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप सभी विद्यार्थियों से निवेदन है, विनती है, रिक्वेस्ट, जो कुछ भी समझ लें, बस क्लास को थोड़ा शेयर करते चलेंगे ताकि मेरा भी साथी कुछ भला हो सके। क्लासेस बनाने में बहुत मेहनत लगता है, सच पूछे तो एक बेहतर कंटेंट का चयन करना होता है ताकि आपको सही चीज़ दिया जाए और आप जल्द से जल्द सिलेक्शन ले पाएँ। ठीक है, तो थोड़ा सा आप लोग सपोर्ट कीजिए तो आने वाले समय में आपको बहुत चीज़ यहाँ पे मिलेगा। जितना ज़्यादा सपोर्ट करेंगे उतना बेहतर कंटेंट आपके सामने प्रस्तुत करने की संभावनाएं होगी। ठीक है, और कोई भी अगर क्वेरी हो, कोई भी अगर मेरे से त्रुटि हो गया हो तो प्लीज़ आप बिना सोचे समझे हमें comment करके बता सकते हैं ताकि हम उस चीज़ में बदलाव करें। ठीक है साथी, पीडीएफ के लिए हमारे टेलीग्राम को जोड़ देंगे, वहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में हम एक नए अध्याय के साथ प्रारंभ करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।